आज Air India बिक गया, इंडियान एरलाइन्स बिक गया, त्यूं बिक गया, बिक इसलिए गया कि भारत सरकार की जिंबेवारी अमीर के साथ-साथ गरीद इलाकों में भी एरलाइन्स जलाने की थी, जहाँ पैसेंजर नहीं मिलते थी, अगर तला में जाना है, नॉर्थ इस्ट में जाना है, गुहार्टी में जाना है, उस जमाने में पठना में जाना था, गया जैसे छोटे जगह पे जाना था, तो एर इंडिया इंडियन एरलाइन्स जाती थी, कम पैसे पर जाती थी, उसका फेर गर्मेंट ऑफ इंडिया रेगुलेट करती थी, यहीं कारण है कि वो पै Indian Airlines or Air India फाइदे में थी आपके G.O.M. ने मानि चिदंबरम साहब ने ऐसा सिच्वेशन पैदा किया कि प्रतेक साल 30,000 करोड, 40,000 करोड, 50,000 करोड नुकसान में जाने के कारण आज भारत सरकार को Air India बेचना पड़ी कि मैं जब 2009 में यहां सांसत बन कर आया, तो मैक्सिमम मेंबर आप पार्लिमेंट हमारे इलाके में रेल जाना चीए, रेल का स्टॉपज होना चीए, पैसेंजर ट्रेन होना चीए, यहीं चलता रहा, 2009 से लेके 14 पर, मेरे यहां गए थे सिंधिया साब, एक छोटे से जगह में जहां कि ट्रेन नहीं रुकती थी, आज हुआ हावाई जाज रुकता है, हवाई जहाज चलता है, बेंगलोर के लिए वहां से प्लेन है, दिल्ली के लिए वहां से प्लेन है, कलकत्ता के लिए प्लेन है, राची के लिए प्लेन है, पटना के लिए प्लेन है, सभी जगह स्वापति मुखदिया मैं अपने नए सदस सफी परिम्बल साहब के पहले रिजुलिशन के समर्थन में बोलने के लिए खड़ा हूँ सवभाग है कि नए मंत्री कैबिनेट मंत्री राम मोहन आईडू सिहाब यहां बैठे वे हैं और इनके पहले जो मंत्री थे मिस्टर सिंधिया मेरे पुलने पहले आगए मैं इन दोनों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मानने प्रधान मंत्री जी जिस निती और नियत को बढ़ाना चाहते हैं उसको पहले सिंधिया साहब ने और अब प्राम मोहन नाईडू साहब उसको बढ़ाने के लिए जी तोड मेहनत कर रहे हैं दिन रात मेहनत कर रहे हैं यहां बड़ी चर्चा होती है कि आप इस पर क्यों चर्चा करते हैं उस पर क्यों चर्चा करते हैं सफी साहब जिस पार्टी के सदस है और इनके प्रेम चंदरन साहब जिस पार्टी का समर्थन करते है उनको यह समझना चाहिए देश को बताना चाहिए कि इस तरह का situation आखिर पैदा किसे हूँ आज जो हम Parliament में चर्चा कर रहे है मंत्री को कह रहे हैं कि कानून को बदलो कभी इसके बारे में सोचा है कि 1957 में जो एक्ट बना 1937 का एक्ट जो 1957 में जवाहरालाल नहरू सहाब बना कर गए उसको 1994 में सारे घर को बदल डालूंगा क्या अधार पर कॉंग्रेस ने क्यों बदल यही तो है ना यही तो सबसे जो जो बात आप मानने मंत्री जी को प्रेम चंदरन सहाब सजेशन दे रहे हैं जिस एक्ट को बदलने की बात कर रहे हैं जिस एक्ट को मजबूत करने उस जमाने में पठना में जाना था गया जैसे छोटे जगह पे जाना था तो Air India इंडियन इरलाइंस जाती थी कम पैसे पर जाती थी उसका फेर गर्वर्मेंट आफ इंडिया रेगुलेट करती थी यही कारण है कि वो पैसा नहीं कमाने के कारण धीरे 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 वो प्राबलम में चली गई और सबस्या तब आ गई जब इंडियन इरलाइंस वारे इंडिया का आपने मरजर कर दिया आज टेलिफोन में यदि टैरिफ कंट्रोल है यदि 40 पैसे में हम फोन पर बात कर पा रहे हैं इसलिए बात कर रहे हैं कि सब कुछ के बावजूद भी BSNL और MTNL को भारत सरकार ने नहीं बेचा है उसने एक रास्ता दिया है कि चाहे एर टेल महगा हो जाए वोड़ा फोन महगा हो जाए रिलाइंस महगा हो जाए कोई भी महगा हो जाए लेकिन भारत सरकार 140 करोड आदमी के साथ खड़ी है और वो एक सस्ते दर पर मुबाइल फोन देगी लोगों को देगी टैरिप देगी लेकिन जो इंडियन एर लाइंस और एर इंडिया फाइदे में थी आपके जी ओ एम ने माने चिदंबरम साहब ने ऐसा सिच्वेशन पैदा किया कि प्रतेक साल 30,000 करोड 40,000 करोड, 50,000 करोड नुकसान में जाने के कारण आज भारत सरकार को एर इंडिया बेचना पगी और जब बेच देंगे तो भारत सरकार के पास इस एक्ट के खतम होने के बाद कौन सा मेकनिजम है जिसके आधार पर की वो रेगुलेट कर सकते है आप 94 से आगे बढ़िए 94 में आ गया प्रावेटाइशन हो गया इस्ट वेस्ट एरलाइन्स आ गयी जेट एरवेज आ गयी इवन किंग फिसर आ गयी सारे एरलाइन्स आ गये अटल विहरी बाजपई की सरकार आ गई जिस अटल विहरी बाजपई की सरकार ने एर इंडिया और इंडियर इलाइन्स को प्रॉफिट में डाला इसके बाबजूद भी उस एक्ट में जो 1973 में इंद्रा जी ने आप लोग चुकी लोगों को भूल जाते हैं इसलिए मैं आपको का रहा हूँ हम नेरू जी का आदर करते हैं इंद्रा जी का आदर करते हैं उन्होंने जो एक्ट लाया था 135 B एर क्राफ एक्ट 1957 में जो फिर भी DGCA को अधिकार देता था जब हमारी सरकार गई डल्विहारी बाच्पीजी की सरकार गई सभापती महोदिया तो सेप्टेंबर 2004 में उस 135 B को भी ख़तम कर दी क्या कारण था आप यदि कहेंगे कि डी रेगुलेट हमने इसलिए गया कि प्राइवेट एरलाइंस को एडजस्ट करना था तो हमारे समय में भी तो एडजस्ट था छे साल हमारी भी तो सरकार थी न हमको तो यह कभी नहीं लगा लेकिन आपने क्या कि आपने 135 और जिस दिन आपने 135 B को खतम कर दिया उसके बाद भारत सरकार के हाथ में कुछ नहीं बचे और आज जब हम यह चर्चा करते हैं तो यह पूरे देश को समझने का सवाल है कि कॉंग्रेस की नीतियों के कारण उस लेगेसी प्रॉब्लिम के कारण आम जनता आज 140 करोड जनता परिशाने में इसलिए बात कर रहा हूँ कि मैं जब 2009 में यहां सांसर्थ बनकर आया तो मैक्सिमम मेंबर आप पार्लिमेंट हमारे इलाके में रेल जाना चाहिए रेल का स्टॉपेज होना चाहिए पैसेंजर ट्रेन होना चाहिए यही चलता रहा 2009 से लेके 14 पर लेकिन 2014 में जब मानने प्रधान मंत्री जी प्रधान मंत्री बने और उड़े देश का आम नागरिक जब उन्होंने कहा कि चपल वाले को भी जो है हम प्लेन में बिठाएंगे हवाई चपल वाले को और जब सिंधिया साहब ने जिसको कैरी किया कि 70 एरपोर्ट से आज 157 एरपोर्ट हो गया जब जगह जगह चुकि मैं भी मैं भी उस योजना का पार्ट हूँ मेरे यहां गए थे सिंधिया साहब एक छोटे से जगह है देव घर में संताल पंडा में जहां की ट्रेन नहीं रुकती थी आज हुआ हवाई जगह रुकता है हवाई जहाँ चलता है बेंगलोर के लिए वहाँ से प्लेन है दिल्ली के लिए वहाँ से प्लेन है कलकता के लिए प्लेन है राची के लिए प्लेन है सभी जगह के लिए प्लेन है केवल डेड़ साल दो साल में दो सालिय हुआ है भी आज ये चर्चा पूरे पार्लेमेंट में मैं देख रहा हुँ कि हमारे यहाँ है अईरपोर्ट बने हमारे यहाँ हवाई जहाँ जुडे यह सबसे बड़ा चेंज है मानने प्रधान मंत्री जी का रेल पर चर्चा करते करते आज हम हवाई जहाज पर चर्चा कर रहे हैं यही देश का विकास है मैं तीन चीजे हैं सभापती महोदिया मैं आपके माध्यम से मंत्री महोदिय जी को कहना चाहता कि आपदा में अफसर एरलाइन्स कमपनियां ढूंडने की कोसिस करती है जिसके उपर की जिस रिपोर्ट की बात प्रेम चंदरन सहाब कह रहे हैं वो साधारन हम आप जो बाचीत कर रहे हैं उसके आधार पर नहीं हुआ कोरोना काल में जो है एरफेर बढ़ने लगे और उसमें आपदा में अफसर एरलाइन्स कमपनियों ने ढूंड लिया चुकि भारत सरकार के पास कोई मेकनिसम नहीं था तो उस पर यह कमीटी ने जिसमें दुस्यान सिंग जी बिस साल पर्मानेंट मेंबर रहे उसके अब शायद कमीटी चेंज होंगे मलब जो इनकी बाचीत से लगता है तो मैं आपको बताओ कि उस कमीटी के सामने सभी एरलाइन्स कमपनिया भारत सरकार यह सारे लोग आए जो प्रेम चंदरन सहाब और परिम्बल सहाब का जो रिजॉलिशन है या रिजॉलिशन के सपोर्ट में जो प्रेम चंदरन सहाब ने कहा वो उसका एक आसपेक्ट है जो विदेश में यह इसमें तीन तरह के आसपेक्ट हैं और तीन तरह का मैं आपके माद्यम से मंतरी महोदे को कहना चाहूँगा कि इसको तीन तरह से हेंडल करने के आवश्यक्ता है पहला हेंडल आपको ये करना है कि इंटरनेशनल जो यात्री है तो इंटरनेशनल एरलाइंस जो हमारे यहां के डोमेस्ट लोग जाते हैं वो एरलाइंस जो आपने बाइलेटरल में दूसरे भारत सरकार के एरलाइंस को यहां इजाज़त दी है आने की उन दोनों के बीच में आपका कौन सा कानून लागू होता है आप यदि डोमेस्टिक के लिए कह देंगे कि एर इंडिया को ये लेना है इंडिगो को ले लेना है विस्तारा को ये लेना है डी जी सी ए लेकिन डी जी सी ए का अधिकार विदेशी एरलाइंस पर कैसे है और वो कैसे एक्ट में लाएंगे ये मुझे बता दीजी दूसरा वहाँ भी आपके पास लेगेसी प्रॉबलम है उसको कैसे सॉल्व करेंगे जो बाइलेक्टरल एग्रिमेंट हैं जो पुरानी पुरवर्ती सरकारें 2014 के पहले करके चली गई है उसको कैसे सुधा रहेंगे क्योंकि सरकार तो एक कंटिनूटी का प्रॉसेस है दूसरा जो है वो डॉमेस्टिक लोगों का है जो हम लोग देश के अंदर ट्रेवल करते हैं वहां यह दिया आपका अधिकार है तो वहां भी जो एरपोर्ट है उसमें जो स्लॉट है वो कई एक स्लॉट जो है वो लोग बाट के चले गए दोजार चौदा बे अब कुछ एरलाइंस कंपनियां मान लीजे उसके बाद ढूब गई है उसका क्या करें और तीसरा यह है कि जैसे मैंने कहा कि रेल पानी और ट्रांसपोर्ट के अलावा अब जो एक कारगो ट्रांस पहुचाना है चीजें पहुचाना है कम सस्ते दर पर पहँचाना है उसका क्या करेंगे इसको तीन तरह से यदि तीन विवाग में विवखट करके यदि आप बात करेंगे तो मुझे लगता है कि हम सायिक solution के ज़्यादा नजदीग जा पाएंगे कि international traveler के साथ क्या करेंगे domestic traveler के साथ क्या करेंगे और फिर cargo के साथ क्या करेंगे क्योंकि इस से इस देश की economic को जो है वो बढ़ना है मैं आपको बताओ कि DGCA को आपने 135 में जिसके बारे में बारबार बात हो रही है जिसके आधार पर ये है कि वो price mechanism को देखते है कि website पे डाला उससे वो बाहर तो नहीं जा रहा है लेकिन जो पूरी दुनिया में जो dynamic fair का जो एक सिध्धन्त चाहे वो UK चला रहा हो चाहे US चला रहा हो उसमें जो आपका लेकुना है और फिर 2008 के में एक्ट की बात करूँगा जो एरा बना दिया है इन्हों इन्हों नहीं बनाए हमने नहीं बनाए सब कुछ बना दी यहीं चले गए मतलब ऐसा government का हाथ पौँँ बांध दिया है अब आप समझें कि जो एरा है वो मेजर एरपोर्ट की बात कर रहा है मेजर एरपोर्ट में जैसे ATF की बात दुसरन सिंग जी ने कही कि जो मेजर कॉमपोनेंट है एरफेर बढ़ने का या उसके चार्ज का ATF चुकि GST का पार्ट नहीं है तो अलग-अलग राज़ सरकारें जो है अलग-अलग ATF लेती है और उसमें सबसे बड़ी समस्या है कि किसी राज़ी में कहीं ATF का दाम कहीं है बंबे में कुछ है करनाटक में कुछ है हमारे यां कुछ है ATF के बाद मेजर एरपोर्ट के लिए एरा बनाता है कि आप लेंडिंग चार्ज किया लेंगे आप पार्किंग चार्ज किया लेंगे और लेंडिंग और पार्किंग चार्ज के अलावा जो एरोनाटिकल चार्ज है एक जगह से दूसरे जगह जाने का जो फेर है वो एरा ते कर देती है और मान लिजे कि मेजर एरपोर्ट में तिरुवंत पुरम को भी मैं मेजर एरपोर्ट मान लेता हूँ या बैंगलोर को बड़े-बड़े सहरों के वो यदि दिल्ली तक आ गया बंबभी तक आ गया तो वो टैरिफ तो एरा टैकर दी लेकिन जो मेरे जैसे छोटे जगा पर देवगार एरपोर्ट में आएगा या जरसुग उड़ा ये जुएल उराव साहब के छेतर में आएगा या गौालियर में मानिय मंत्री जी के छेतर में जाएगा या बीजे बड़ा जाएगा आप ये बताईए कि इसका टैरिफ कौन तेकरे और दोनों एरा एरा रेगुलेटरी बॉड़ी है मैं यही कर रहा हूँ मैं आप ये की बात पर आ रहा था कि एक मेकनिजम रेगुलेटरी बॉड़ी तेकरता है जिसमें सरकार का कोई लेना देना नहीं कोई हस्तक्षे कोई एक मेकनिजम ये है जो कि एरपोर्ट अथारिटी आफ इंडिया तेकरती है मिनिस्ट्री आफ सिविल अविशन तेकरती है अब यदि एक दूसरे के रास्ते में आप आएंगे तो कौन तेकरेगा हू बिल भी द अथारिटी है ये बड़ा सवाल है और मैं आपको बताओं कि केवल वन थर्टी फाइब को मजबूत करने का नहीं है डी जी सिय को मजबूत करने का नहीं है इसमें एरा कैसे मजबूत होगा एरा के एक्ट में क्या संसोधन करना पड़ेगा यह मंत्री जी जब तक नहीं सोचेंगे तब तक कि समस्या का कोई समाधान नहीं है हम लोग ऐसा ही बातचीत करते रहेंगे लोगों को दिखाते रहेंगे कि हम तो 140 करोड आदमी के लिए हैं कि कैसे टैरिफ कम हो जाएगा दूसरा जो एरलाइन्स कंपनी ने कमिटी में आकर कहा वो सभापती मोधिया और भी इंपॉर्टेंट है सोचने लाइक चीज़ है वो यह का रहा है कि हम कॉम्पुटिटिव प्राइस पर जो है प्राइस मेकेनिजम ते करते हैं अब हमारे यहां केवल एक ही एरलाइन्स आती है इंडिवो उसका कौन सा कॉम्पुटिशन है सफी जी जो कह रहे थे कि कार्टिलाइजिशन है मैं उससे एकदम सामत हूँ मतलब मैं आपके बात को डिसेगरी नहीं कर रहा हूँ लेकिन जहां के वह एक ही एरलाइन्स आ रही है वहां क्या प्राइस मेकेनिजम है यदि पटना में जाओं तो मैं पासजार के फेर पर जाता हूँ और मैं अपने यहां दी जाओं तो हमारे लोग जो है पंदरा हजार बीस हजार से कमपे कभी जाते ही नहीं दिलिस गरीब जगह पर जब वहां जाते हैं तीसरा जो निती में बड़ी अच्छी निती है उड़े देश का आम नागरिक और इसके कारण बहुत फाइदा हुआ चोटे जटे जगहों पर एरपोर्ट वा जैसे आइसमान भारत के कारण चोटे जगहों पर जो है हेल्थ के लिए हॉस्पिटल्स खुले वैसे ही एरलाइन्स कंपनी को फाइदा है उड़ान स्कीम होता है लेकिन मैं आपको एक उधारन दो दरभंगा एरपोर्ट का कोराना काल में दरभंगा एरपोर्ट का बड़ा नाम हुआ कि सबसे ज़्यादा यदि कहीं से पैसेंजर आ रहे हैं जा रहे हैं तो अधरभंगा एरपोर्ट से जा रहे है क्योंकि उड़ान स्कीम में वहाँ एरलाइन्स कंपनी ने जगह ले लिया, स्लोट ले लिया जिस दिन वो उड़ान स्कीम का पैसा आप खतम करते हैं, जिस दिन योज़ना खतम होती है, उसी दिन एरलाइन्स कंपनी भाग जाती है तो जो यह टेक कर रहे हैं मेकनिजम कि हम तो प्रोटसाहित कर रहे हैं जिससे कि वो सेक्टर मजबूत हो तो जो सेक्टर के लिए बीडिंग हो रहा है वो किस से पूच करते हो रहा है उसमें कौन से स्टेक होल्डर सामिल है और यदि नहीं सामिल है तो इसमें एक बड़ी कंपनी है, स्पाइस देट मैं नाम लेकर कहता हूँ उसका उसका काम ही है केवल उसका केवल काम ही है उड़ान स्कीम में गर्वर्मेंट का पैसा लेना और उसके बाद बंद कर दो धन्यवाद माने नहीं सदस्ट बात बस दो चार मिनट में मैं खतम कर दूँगा एक दो कंक्रीट सेलिशन देते हुए बलब मैं दो चार मिनट में इसको खतम करूँगा अब इसमें आप जो है जैसे एर इंडिया और इंडियनियर रिलाइंस का मैंने बताया कि वो छोटे जगहों पर जाते थे जिसके कारण की गरीबों को फाइदा होता था लेकिन ये मेकिनिजम कौन तरह करेगा मंद्री जी कि जो बड़ी कमपनिया है आपके यहाँ एर इंडिया है विस्तारा है वो क्यों नहीं छोटे जगहों पर अपना हवाई जहाँ चलाती है वो क्यों प्रॉफिट वाले मार्केट में ही जाने की कोसिस करती है दिल्ली और बंबई के बीच में ही सबों को क्यों आवशक्ता होती है बैंगलोर ही लोगों की क्या आवशक्ता होती है इसके लिए जो मेरा सुझाव है एक दूसरा सुझाव है आपके आपसे कि जब टेलिकॉम कमपनी को हमने डी रेगुलेट किया और जब ये कहा कि नर्सिंबाराओ नहीं किया था मैं उनका धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उनके समय में जो है ये मुबाइल फोन आया तो एक बहुत बढ़िया मेकनिजम अटल ब्यारी बाचपीजी ने लागो किया दो तीन साल के बाद वो प्रदान मंत्री बन गए थे उसको काते हैं Universal Service Obligation Fund जिसको किस इंदिया साहब आप देख रहे हैंगे USOF जिसमें कि यदि आप Neglected Area को, LW Area को, Espirational District को, पिछडे चेत्रों यदि आप नर्स नहीं करेंगे, सर्व नहीं करेंगे, तो आप से हम Penalty लेंगे और ये सारी कंपनिया चाहे, BSNL हो चाहे, MTNL हो चाहे, Airtail हो चाहे, Vodafone हो चाहे, Reliance हो सभी USOF के पार्ट आप उस तरह का मेकनिजम डवलप कीजिए कि हमारे यहां 157 एरपोर्ट 157 एरपोर्ट में कुछ जगह पर हम आपको यह देंगे जहां से कि आपको बहुत profit आ रहा है और कुछ जगह पर आपको social obligation के तौर पर क्योंकि आप ही को certification देने का दिकार है आपको slot देने का दिकार है आप ही के आधार पर वो चलते हैं क्योंकि कोई भी airport जो है अभी तक हमने कोई privatize नहीं किया है क्योंकि इसमें भारत सरकार का सभी जगह stick है हम आपको तभी देंगे जबकि कुछ जगह आप profit में जाएगा और कुछ जगह आप inspirational district को nurse करिएगा तभी वो competition होगा नहीं तो एक airlines एक airport पर जाती रहेगी और उसके बाद वो competition का बात करती रहेगी तो मेरा जो सुझाव है आपके साथ और तीसरा अंत में चुकी सभापती मोहदिया ख़तम करने के लिए कह रही है तीसरा ये है कि प्रत्यक महिने एक committee आपको जरूर बनानी चाहिए एक committee अलग से जो कि DGCA के साथ एरा के representative के साथ आपके मंत्राले के साथ और सभी sector में महिने महिने में क्या finally airfare था और उस airfare के आधार पर जो आपने dynamic pricing की बात कही है उसमें से वो seat भरे जा रहे हैं कि वो seat खाली जा रहे है क्योंकि कई एक जगा ऐसा मंत्री महदे मैंने देखा है या पाया है कि वो dynamic principle के आधार पर rate बढ़ाने के लिए ये तो कहते हैं कि हमारी seat full है लेकिन उस airlines में 10, 20, 25 seat खाली जाती है कितना seat भरा गया कितने से आपने शुरू किया कितने पर खतम किया यदि एक committee आप बना लेंगे और समय समय पर यदि कोई act ला सकते हैं कि तीन मेने चार मेने पर आप parliament को उसकी जानकारी देते रहेंगे तो मुझे लगता है कि 140 करोर्स लोगों के साथ हम नयाय कर पाएंगे उड़े देश का आम नागरी जो हवाई चपल पहनने वाले plane में जाएंगे 157 जो 500 एरपोर्ट पर जाने वाला है जो इतना बड़ा market है जो कि Air India और Indigo ने इतने plane का order दे रखा है जो पूरी दुनिया को सोचने वाला सवाल है कि भारत का aviation sector इतने बढ़ने वाला है और इसके बाद जो आपका दूसरा competition जो पानी में जहाज उड़ने वाला है जो ड्रोन में चाहाज उड़ने वाला है उसके बड़ी policy आएंगे ये सारी policy हम successful कर पाएंगे आपने मुझे समय दिया नी सब्दों के साथ जय हिंजय वारत हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए